जय श्री राम मित्रों, dictation स्टार्ट। अभियोजन प्रकरण के मुख्य तथ्य इस प्रकार हैं कि तत्कालीन खाद्य सुरक्षा अधिकारी कौमा खाद्य सुरक्षा प्रशासन कौमा जिला गणेश नगर नवीन शर्मा द्वारा दिनांक बारह आठ उन्नीस सौ चौरानवे को दो तीस बजे निरीक्षण के दौरान Nagar kirana store main road Raigarh comma जिला गणेश नगर पहुंचा विराम। मौके पर मौजूद व्यक्ति को स्वयं के पद का परिचय देकर एवं उस व्यक्ति का परिचय लेकर निरीक्षण हेतु विक्रेता को अवगत कराया कौमा जिसमें उसने स्वयं का परिचय खुमान सिंह पुत्र श्री महेंद्र सिंह उम्र पैंतीस वर्ष निवासी पुराना रामलीला मैदान रायगढ़ कौमा जिला गणेश नगर बताया विराम। खाद्य सुरक्षा अधिकारी द्वारा मौके पर दुकान में रखे विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थों का निरीक्षण कर खाद्य पदार्थ विक्रय करने के निरीक्षण हेतु Bharatpur fresh milk mix 500 gram packed comma Navkar नमकीन खट्टा डैश मीठा मिक्सचर 400 ग्राम पैक्ड कॉमा गंगवाल रवा 500 ग्राम पैक्ड एवं सुधाश्री प्रीमियम चाय 250 ग्राम पैक्ड का नमूना लिया गया विराम। संबंधित नमूना जांच हेतु क्रय करने का प्रस्ताव फॉर्म फॉर्म नंबर पाँच डैश ए पर देकर पावती ली गई विराम। चारों प्रकार के खाद्य पदार्थ के पाँच डैश पाँच पैकेट खरीद कर कुल पंद्रह सौ पचास रुपये खाद्य कारोबारकर्ता श्री सोलंकी को देकर देयक तैयार करवाया गया विराम। नियमानुसार खाद्य पदार्थों का एक डैश एक नमूना खाद्य विश्लेषक कॉमा खाद्य प्रयोगशाला भरतपुर जांच हेतु भेजा गया एवं शेष नमूने के भाग कार्यालय में जमा कराए गए विराम। जांच रिपोर्ट दिनांक दस छः उन्नीस सौ चौरानवे को प्राप्त हुई कॉमा जिसमें नवकार नमकीन खट्टा डैश मीठा मिक्सचर 400 ग्राम पैक्ड का नमूना मिथ्या छाप पाया गया एवं शेष खाद्य पदार्थों के नमूने मानक स्तर के पाए जाने की सूचना कार्यालय के पत्र क्रमांक खाद्य ओब्लिक दो हज़ार इक्कीस ओब्लिक एक सौ आठ दिनांक बारह आठ उन्नीस सौ चौरानवे को खाद्य कारोबारकर्ता को उनके पते पर खाद्य सुरक्षा व मानक अधिनियम 2008 की धारा छियालीस कोष्टक चार कोष्टक के तहत प्रदान की गई, कोमा किंतु परिवाद पत्र के अनुसार उसके द्वारा कोई आवेदन नहीं दिया गया, विराम। पैरा चेंज। खाद्य सुरक्षा अधिकारी द्वारा अभियोजन स्वीकृति हेतु संपूर्ण दस्तावेज प्रस्तुत कर संबंधित कार्यालय में परिवाद पत्र प्रस्तुत किया गया, विराम। इस प्रकरण इस पर प्रकरण पंजीबद्ध कर कार्यवाही आरंभ की गई, विराम। अनावेदक राम प्रसाद ने अपना जवाब प्रस्तुत कर गलती स्वीकार की, विराम। अनावेदक क्रमांक दो नवकार नमकीन को नोटिस भेजे जाने के बाद उन्होंने कोई जवाब प्रस्तुत नहीं किया, विराम। खाद्य सुरक्षा अधिकारी द्वारा उसकी कार्यवाही का समर्थन किए जाने से निर्माता फर्म नवकार नमकीन केंद्र सर्वे नंबर बारह ओब्लिक एक सौ दस गणेश नगर रोड कॉमा भरतपुर को खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2008 की धारा 26 कोष्टक दो कोष्टक कॉमा 27 का उल्लंघन किया जाकर धारा बावन के तहत दंडनीय पाकर एक लाख रुपए के जुर्माना से दंडित किया गया है कॉमा जिससे व्यथित होकर यह अपील प्रस्तुत की गई है विराम। पैरा चेंज। अपील के मुख्य आधार यह हैं कि विचारण न्यायालय का आदेश विधि डैश विधान व तथ्यों के विपरीत है विराम। स्टॉप। धन्यवाद।
Audio Jungle.